नमस्कार, मैं RenuMishra अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं बना रही हूँ बहुत ही सुंदर शाही मखमली तकिया, यानी कि round shape Pillow, वो भी बिना सिलाई मशीन के। इसको हम हाथ से बनाएंगे। आज की इस वीडियो में पिलो के साथ साथ मैं कवर और लेस भी बनाना बताऊंगी, तो प्लीज़ आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। इसको बनाना बहुत ही आसान है। अगर आपको सिलाई बिल्कुल भी नहीं आती है तो भी आप इस तकिया को आराम से बना सकते हैं और दिखने में भी ये बहुत सुंदर लगता है। आप इस तकिया को किसी भी कपड़े से बना सकते हैं। मैंने इसमें जो अंदर की तरफ अस्तर लगाया है वो मैंने कॉटन का लिया है, जो कि ब्लाउज़ में अस्तर लगाने के काम आता है। ऊपर का जो ये कवर है उसको मैंने वेलवेट के कपड़े से बनाया है। तो सबसे पहले हम तकिया बना लेते हैं। तो ये देखिए, ये अस्तर का जो कपड़ा है वो मैंने लिया है, ब्लाउज़ वाला जो अस्तर का कपड़ा आता है उसको मैंने लिया है थान से कटवा के। तो इसकी जो लंबाई है वो है 26 इंच और इसकी जो चौड़ाई है वो भी 26 इंच है, यानी कि 26 इंच ये लंबा है और ये चौड़ा भी 26 इंच ही है, यानी कि स्क्वायर शेप में ये कपड़ा हमें लेना है। अब इसको हम बीच से इस तरह से फोल्ड करेंगे, तो बीच से इस तरह से मोड़ लेना है इसको। और देखिए लगभग एक बीता यानी कि चार पाँच इंच जगह छोड़ते हुए और दोनों साइड से हम सिल लेंगे। ये बीच में जगह इसलिए छोड़ रही हूँ ताकि इसमें हम रुई या कॉटन जो भी है वो भर सकें। तो देखिए इस तरह से पहले हम सीधी सिलाई करेंगे। बहुत ही आसान है इसको, आप फटाफट एक घंटे में इस तकिया को बना के तैयार कर सकते हैं। अब एक बार वापस से हम इसमें सिलाई कर लेंगे ताकि ये जो अंदर जो हम इसकी रुई भरेंगे वो बाहर की तरफ ना निकले। तो ये जहाँ तक मैंने निशान लगाया है वहीं तक सिलूँगी इसको। अब इसी तरह से दूसरी साइड भी सिल लें। तो ये देखिए, ये दोनों साइड सिल गया, बीच में इतना जगह मैंने ये छोड़ दिया है रुई भरने के लिए। अब इसको साइड में रखेंगे और दूसरा वाला पीस लेंगे। तो इस तरह से देखिए हमें ये सर्कल ड्रॉ करना है। तो सर्कल आप थोड़ा छोटा बड़ा रहेगा तो भी चलेगा। तो मैं ये टिफ़िन के साइज़ का सर्कल ये ड्रॉ कर रही हूँ। अब इसको कट करना है तो हमें ये दो पीस चाहिए ना, तो इसको देखिए डबल फोल्ड कर लेंगे इस तरह से और फिर इसको हम कट करेंगे। तो आप प्लेट या फिर कटोरी किसी भी साइज़ का इस तरह का ये सर्कल ड्रॉ कर सकते हैं और फिर इसको देखिए इस तरह से कट कर लेना है।
तो ये देखिए इस तरह से दो पीस कट कर लेना है सर्कल। अब एक पीस लेंगे और उसको देखिए इस तरह से बीच से फोल्ड करके और दो साइड सेंटर में निशान लगा लें। इस तरह से सेंटर में दोनों में ही मार्क कर लें। अब देखिए इसमें जो ये सिलाई है और ये जो हमने निशान लगाया है दोनों को मिला के पहले थोड़ा सा इसको सिल लेंगे। अब दूसरी साइड जो हमने मार्क किया है उसको बिल्कुल सीधे में दूसरी साइड में सिलाई करेंगे। अब इसी को हम कंटिन्यू करेंगे और देखिए इस तरह से छोटा छोटा प्लेट्स देते हुए पूरा इसको गोल में राउंड शेप में सिल लेंगे। इस तरह से थोड़ा थोड़ा ये चुन्नट लेते हुए यानी कि प्लेट्स देते हुए और इसको हम पूरा सिलाई कंप्लीट करेंगे। तो एक बार देखिए ये सिलते समय मैं ये बड़े बड़े टाँके लगा रही हूँ, कच्ची सिलाई कर रही हूँ। ये जब कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद इसके ऊपर हम एक बार पक्की सिलाई कर देंगे ताकि ये मजबूत रहे और ये जो रुई है इधर उधर से कहीं से निकले ना। तो ये कच्ची सिलाई यानी कि बड़े बड़े टाँके वाली सिलाई हो गई है। अब इस पर हम पक्की सिलाई करेंगे तो आपको मैं थोड़ा सा ये दिखा देती हूँ किस तरह से ये सिलाई को अच्छे से लॉक कर दिया जाए। तो इस तरह से देखिए हम इसको सिलेंगे। तो इससे क्या है, जो हम इसके अंदर कॉटन या रुई भरेंगे वो निकलेगा नहीं। इस तरह से पूरा कंप्लीट कर लें। बिल्कुल सेम इसी तरह से जो दूसरा सर्कल हमने कट किया है, कपड़े को कट किया है, उसको दूसरे साइड ज्वाइंट कर लेंगे। तो ये देखिए दोनों साइड मैंने ये ज्वाइंट कर लिया है और अच्छे से सिलाई भी कर लिया है। बिल्कुल कहीं से भी देखिए खुला नहीं है ये। अब जहाँ से हमने बीच में छोड़ा है वहाँ से इसको सीधा करेंगे और फिर देखिए इसमें हम कॉटन या रुई भरेंगे। तो मेरे पास इस तरह का ये रुई है जो कि गद्दा या तकिया में भरा जाता है, तो उसको थोड़ा थोड़ा सा करके इस तरह से हमें भर लेना है अच्छे से। लगभग ये आधा किलो से थोड़ा ज़्यादा रुई मैं इसमें भर रही हूँ। तो आप एक किलो रुई खरीद लें, जितना इसमें ज़रूरत लगेगा उतना आप इसमें भरें, बाकी आप दूसरे चीज़ों में इस्तेमाल कर लें।
तो इस तरह से अच्छे से पूरा इसको भर लेना है। अब भरने के बाद ये जो ऊपर जो सिलाई है उसको हम पूरा कंप्लीट कर लेंगे, इसको सिल लेंगे। तो अब ये देखिए ये तकिया बन गया है। अब हम इसके ऊपर का कवर बनाएंगे। तो कवर बनाने के लिए मैं ले रही हूँ वेलवेट का कपड़ा। आप कोई सा भी फैब्रिक ले सकते हैं, बहुत ही बढ़िया ये वेलवेट का कपड़ा है जिसको टच करने पर बहुत ही मतलब सॉफ्ट सॉफ्ट ये लगता है। ये कपड़ा मुझे दो सौ रुपया मीटर मिला है। इसकी जो लंबाई है वो है ट्वेंटी सिक्स इंच और इसकी जो चौड़ाई है वो भी ट्वेंटी सिक्स इंच है। तो स्क्वायर शेप में हमें कपड़ा लेना है, लंबाई इसकी ट्वेंटी सिक्स इंच और चौड़ाई भी इसकी ट्वेंटी सिक्स इंच लेना है। अब देखिए एक साइड तो इसका सिला हुआ है, सिलने की जरूरत नहीं है, तो दूसरी साइड हम इसको इस तरह से मोड़ के और सिल लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से मैंने ये थोड़ा सा ये मोड़ के सिल लिया है एक साइड। अब ये देखिए ऊपर की तरफ हमें ये डोरी डालना है, यानी कि इसमें लेस डालना है ना, तो उसके लिए देखिए इस तरह से हम एक बार फोल्ड करेंगे, फिर दोबारा फोल्ड करते हुए और इसको सिल लेंगे, ताकि इतना बड़ा रखेंगे कि इसमें जो हमारा लेस है या डोरी है वो आराम से चला जाए। तो इस तरह से देखिए हम ये इसमें लेस डालने के लिए, डोरी डालने के लिए इस तरह से ऊपर की तरफ सिल लेंगे। एक बार ही थोड़ा सा फोल्ड किया मैंने, फिर डबल फोल्ड करके और फिर सिल लेना है। और ये छोटी-छोटी ये टाँके लगानी है। तो इस तरह से हम छोटे-छोटे टाँके लगाते हुए पूरा सिल लेंगे दूसरे किनारे तक। तो ये देखिए इस तरह से ये मैं सिल रही हूँ इसको। इसी तरह से पूरा ये सिलाई कंप्लीट कर लेना है और दूसरी साइड भी इसी तरह से हमें सिलना है, क्योंकि दूसरी साइड भी हम डोरी या लेस डालेंगे। तो ये देखिए दोनों साइड ये मैंने सिल लिया है। तो इस तरह से ये सिल लेना है। अब इसको हम बीच से फोल्ड करेंगे। और बराबर करके ये जो किनारा है लास्ट वाला, इसको भी हम पूरा सिल के कंप्लीट कर लेंगे। तो ये जहाँ से ये हमें ये लेस डालना है उसके नीचे से इसको सिलना शुरू करेंगे और ये इसको साथ साथ पक्की सिलाई करते जाएंगे। देखिए इस तरह से करेंगे, फिर ऊपर से सुई की तरफ ये सुई के ऊपर ये डोरी को घुमाते हुए और इसको लॉक कर देंगे।
इस तरह से ये पूरी सिलाई हमें कर लेनी है। ये वाली सिलाई बहुत ही मजबूत होती है, कभी खुलेगी नहीं। तो इसी तरह से ये पूरा सिल लेना है। यहाँ से यहाँ तक पूरा इसको सिल के कंप्लीट कर लेते हैं फटाफट। तो ये देखिए, ये मैंने ये सिल के कंप्लीट कर लिया है, सिलाई इसकी पूरी हो गई है। अब इसको हम ऊपर की तरफ ये थोड़ा सा पकड़ के एक बार इस तरह से सिल लेंगे ताकि प्रॉपर फिनिशिंग रहे इसमें। तो ये देखिए, इसी तरह से दूसरी साइड भी सिल लेना है। तो ये देखिए, इस तरह से हम ऊपर की तरफ थोड़ा सा ये जो दोनों साइड है इन दोनों को पकड़ाते हुए और फिर सिल लेंगे। तो अब ये पूरा कंप्लीट हो गया है। अब इस कवर को हम सीधा कर लेते हैं। अब इसमें हम ऊपर डोरी डालने के लिए इस तरह से ऊल लेंगे, ऊल का लेस बनाएंगे। आप चाहे तो रेडीमेड लेस भी ले सकते हैं। तो जितना बड़ा ये कवर है उसका डबल इस तरह से ऊल लेंगे हम। तो इतना ही बड़ा हमें दो और लेना है, यानी कि टोटल तीन ये भाग करेंगे। तीन बराबर भागों में ये जो ऊन है वो हम ले लेंगे। अब इसको ऊपर की तरफ तीनों को मिला के हम इस तरह से गांठ लगा लेंगे। और फिर जैसे कि हम चोटी बनाते हैं ना बालों की, वैसे ही इसको भी, इसमें भी चोटी बना लेंगे हम इस तरह से। तो इस तरह से हम प्लेट्स इसमें बना लेंगे तो ये लेस हमारा बन जाएगा। बनने के बाद ये दिखने में बहुत ही सुंदर लगता है। तो इसी तरह से ये पूरा बना लें। तो ये देखिए, ये पूरा ये जो प्लेट से मैंने बना लिया है, इस तरह से कुछ ये दिख रहा है। अब ऊपर की तरफ भी गांठ लगा लें और फिर इसको दो भागों में कट कर लेंगे, क्योंकि दोनों साइड हमें डोरी डालनी है। और इसमें भी गांठ लगा लें अच्छे से ताकि ये खुले ना। अब डोरी बन गई है। अब इसमें देखिए इस तरह से पिन को डालते हुए फिर हम ये पूरा डोरी इसमें डाल लेंगे। कवर में हमें डाल लेना है दोनों साइड। अब ये देखिए लेस इसमें मैंने डाल लिया है। अब मेरे पास इस तरह का ये बिल्कुल मैचिंग का ये लटकन है, जिसको मैं इसमें ये चारों जो डोरी का किनारा है उसमें इसको लगा दूंगी, जिससे कि दिखने में और ज़्यादा सुंदर लगेगा। इस तरह से अच्छे से सिल लेंगे ताकि ये निकले ना।
इसी तरह का लटकन हम चारों डोरी में लगा लेंगे, मतलब डोरी के चारों किनारे में सिल लेंगे। तो ये देखिए ये कंप्लीट हो गया है पूरा। अब इसमें हम ये जो तकिया है गोल वाला, इसको इस कवर के अंदर डालते हैं और ये देखिए एक साइड इसको कस के हम बांध लेते हैं पहले, और फिर इसके बाद दूसरी साइड डाल के इसको भी हम कस के बांध लेंगे। देखिए कवर डालने के बाद ये इसका शेप वगैरह बहुत ही प्यारा, बहुत ही सुंदर लग रहा है, एकदम परफेक्ट शेप साइज है। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही आसानी से बन गया है और दिखने में भी देखिए कितना सुंदर लग रहा है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये पिलो और ये वीडियो दोनों ही पसंद आया होगा। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट शेयर करें, ताकि मैं आप सबके साथ और भी अच्छी अच्छी नई नई वीडियो शेयर कर सकूं। मेरा ये वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.